ओम नमः शिवाय। मैं हूँ एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा और मैं अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। लगातार ट्रैवलिंग के कारण इस समय आपको मेरा वीडियो नहीं दिखाई देगा और मैं इसको रिकॉर्ड करके अपने टीम के माध्यम से अपलोड करवा रहा हूँ। ये 21 फरवरी से लेकर 28 फरवरी 2022 कैसा बीतेगा मेष से लेकर मीन लगन वाले जातकों का साप्ताहिक राशिफल हम समझते हैं। देखिए, इस समय जो मेजर चेंजिंग होने वाली है गोचर में, वो दो बड़े ग्रह हैं जो राशि परिवर्तन करने वाले हैं। एक मंगल देव का राशि परिवर्तन होगा जो अभी तक धनु राशि में उपस्थित है और ये अब मकर में चले जाएँगे। और आपको पता होना चाहिए मकर का जो मंगल होता है उच्च का होता है। उच्च के मंगल का प्रत्येक लगन पर क्या प्रभाव होगा इसको भी आप कल के वीडियो में देख पाएँगे। लेकिन इस हफ्ते यानी ये पूरा हफ्ता वैसे तो 21 फरवरी से लेकर 27 फरवरी का है, लेकिन मैंने 28 फरवरी भी इसके अंदर इंक्लूड कर लिया। इस पूरे आ, महीने का जो अंतिम आ, सारे दिन है उनको इसमें इंक्लूड किया गया है। मंगल का राशि परिवर्तन 26 को और शुक्र का राशि परिवर्तन मकर में ही 27 को हो जाएगा। प्रत्येक लगन पर क्या प्रभाव पड़ेगा आइए हम समझते हैं। सबसे पहले मेष लगन वाले जातकों की बात करते हैं। देखिए, मेष लगन में चंद्रमा का जो गोचर है, जो आपको डिस्प्ले में दिखाई दे रहा होगा, सप्तम भाव जो कि येलो कलर से मैंने दिखाया है, इसका मूवमेंट होगा सप्तम स्थान से लेके दशम स्थान तक। और चंद्रमा हफ्ते का जो प्रारंभ रहेगा मेष लगन वाले जातकों के लिए, एक तो जीवन साथी के साथ प्रेम संबंध को बढ़ाएगा, दूसरा भूमि वाहन मकान से संबंधित अगर कोई नया कार्य करना चाहते हैं उसमें मदद करेगा। आपका लग्नेश उच्च का होने जा रहा है, तो जैसे ये उच्च का होगा तो नौकरी व्यवसाय में जिनको परेशानियां चल रही थी वो उच्च का भी होगा और दिशा बली भी रहेगा। दशम स्थान पर मंगल दिशा बली हो जाते हैं, तो इस कारण से आपका ये पूरा हफ्ते का जो प्रारंभिक दो दिन रहने वाले हैं वो आपके काफी अच्छे रहेंगे। इसमें कहीं पर भी मुझे कोई डाउट नहीं दिखाई दे रहा है। हफ्ते के मध्य में थोड़ी परेशानियां उत्पन्न हो सकती है, किसी प्रकार का गले में इन्फेक्शन हो जाना, किसी प्रकार का विवाद हो जाना, वाणी का उग्र हो जाना, कोल्ड कफ इत्यादि लगना, ये सारी चीजें हफ्ते के मध्य में ही होना है। हफ्ते का अंत आपके लिए सर्वश्रेष्ठ रहने वाला है, क्योंकि हफ्ते के अंतिम तीन दिन में ही मंगल का राशि परिवर्तन भी होगा, शुक्र का भी राशि परिवर्तन होगा और ये दोनों दशम स्थान पर चले जाएंगे।
हालाँकि देखिए, शुक्र ग्रह आपका मारक ग्रह है, वो दशम स्थान पर आपके लग्नेश के साथ रहेगा। तो यहाँ पर आ, मैं सभी लोगों को बता दूँ, यहाँ पे ये मारक की भूमिका नहीं निभाएगा। जब कोई कारक ग्रह के साथ मारक ग्रह युति कर लेता है और वो दिशा बलि स्थान पर अगर कारक ग्रह हो तो निश्चित रूप से मारक ग्रह का प्रभाव खत्म हो जाता है और वहाँ पर भाव हानि नहीं करता है। तो इसलिए काफ़ी अच्छा परिणाम रहेगा। सारांशता कहा जाए, स्वास्थ्य में तेज़ी से रिकवरी होने वाला है। हफ़्ते के मध्य भाग में थोड़ी परेशानियाँ रहेगी। हफ़्ते का जो अंत रहेगा वो आपके कार्य, व्यवसाय और भाग्य सभी को साथ देगा। हफ़्ते के अंत में कुछ अकस्मात यात्राएँ भी हो सकती हैं और ये यात्राएँ आपके लिए अच्छी होने वाली है। वृषभ लगन की बात करते हैं। देखिए, वृषभ लगन में ये जो राशि परिवर्तन, ये पूरे हफ़्ते चंद्रमा का जो गोचर होगा वो छठवें, सातवें, आठवें और नवम भाव में चंद्रमा रहेंगे और साथ में मंगल उच्च राशि में रहेंगे, जो आपका मारक ग्रह है, आपके लग्नेश के साथ रहेगा। अभी भी गोचर में आप चार्ट में देख रहे होंगे मंगल शुक्र नवम भाव में है। अब ये दोनों शिफ्ट होकर दशम भाव में चले जाएँगे। तो एक चीज़ तो कंफर्म है कि इस हफ़्ते का जो प्रारंभ रहेगा उसमें छोटे भाई बहनों के साथ कुछ विवाद हो सकता है। छोटे भाई बहनों को किसी प्रकार की हानि हो सकती है, अकस्मात कुछ खर्च बढ़ सकते हैं, पराक्रम में कमी होगी, शत्रु मान पद प्रतिष्ठा बिगाड़ने की पूरी कोशिश करेंगे। हफ़्ते का जो मध्य रहने वाला है वो भी बहुत अच्छा वृषभ लगन वाले जातकों के लिए नहीं होगा। एक प्रकार से देखा जाए तो कार्य के बोझ के कारण शरीर में थोड़ी थकावट का अनुभव भी करना पड़ेगा और जिस तरीके से आपने किसी रिज़ल्ट को सोचा होगा कि ये पॉजिटिव आपके पक्ष में आएगा, वो उस तरीके से रिज़ल्ट ना आने के कारण मानसिक रूप से तनाव भी बढ़ा देगा। लेकिन हफ़्ते का जो अंत रहने वाला है वो आपके लिए बेहद ही अच्छा रहेगा। इसमें एक सुदूर की यात्राओं का भी योग हफ़्ते के अंत तक आते आते बन रहा है और ये यात्राएँ आपको करनी चाहिए। आने वाले समय में आपके व्यवसाय के लिए अच्छी रहेगी। परिवार में किसी प्रकार का वाद विवाद करना इस समय बहुत घातक सिद्ध होगा, इसलिए विवादों से दूर रहिएगा। हालाँकि माता का सहयोग मिलेगा, लेकिन पिता के स्वास्थ्य में किसी प्रकार की गिरावट भी देखने को मिलेगी। इसके बाद मिथुन लगन वाले जातकों की बात किया जाए तो मिथुन लगन का जो लग्नेश है यानी बुध ग्रह अभी भी मकर राशि में है, शनि के साथ युति कर रहा है और आपके लगन से अष्टम में विराजमान है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए, चंद्रमा का गोचर आपके पंचम, षष्ठम, सप्तम और अष्टम स्थान पर ये चंद्रमा गोचर करेंगे। इसके गोचर के परिणाम स्वरूप हफ़्ते का जो प्रारंभ रहेगा वो थोड़ा सा स्टार्टिंग अच्छा होगा, इसमें नो डाउट। आपको धन से रिलेटेड अच्छे समाचार मिलेंगे, कोई फंसे हुए धन थे तो वो भी मिलने की संभावना रहेगी, लेकिन इसके बाद के जितने भी दिन रहेंगे वो परेशानियों से कम नहीं रहने वाले हैं। एक तो आपका जो मंगल है मारक ग्रह अष्टम में जाएगा तो अकस्मात दुर्घटना होने का योग बना देगा, इस चीज को थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा, अकस्मात दुर्घटना होने का योग बना सकता है। साथ में मंगल की जो नीच दृष्टि रहेगी परिवार में पड़ने लगेगी, तो हफ्ते के अंत तक आते आते परिवार में भी एक तगड़ा विवाद हो सकता है। छोटे भाई बहनों के साथ कह लिया जाए, उनके साथ भी संबंध अच्छे नहीं रहेंगे। इस समय विवादों से बचा रहना चाहिए, लेकिन इस समय सबसे पॉजिटिव जो मिथुन लगन में दिखाई दे रहा है वो आपके जीवन साथी के साथ आपके जो संबंध रहेंगे थोड़े मधुर रहेंगे। भाग्य का साथ पूरे तरीके से नहीं मिलेगा, शेयर सट्टा लॉटरी से थोड़ी सी दूरी बनाकर रखिएगा। और इस हफ्ते पूरे प्रत्येक दिन मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि गणेश जी की आराधना कीजिए। गणेश जी की आराधना करने से आपके सारे कष्ट यहाँ पर खत्म हो जाएंगे। कर्क लगन की बात किया जाए तो कर्क लगन में ये जो राशि परिवर्तन होगा चंद्रमा का, वो आपके लगन से चतुर्थ भाव से लेके सप्तम भाव तक रहेगा। देखिए मिश्रित परिणाम देगा, लेकिन एक बहुत ही बेहतरीन चीज यहां पर क्या होने वाला है, आपका जो मंगल ग्रह है जो कि अत्यंत योगकारक है, अपनी उच्च राशि में चला जाएगा सप्तम स्थान पे। अकस्मात बिजनेस अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी और ये बड़ी शानदार समय रहेगा आपके लिए, जिसमें जो लोग पार्टनरशिप में विवाद कर बैठे थे वो फिर एक बार एकजुट होना प्रारंभ करेंगे कर्क लगन वाले जातक। और नए बिजनेस आइडिया के कारण जो आने वाला समय रहेगा वो काफी अच्छा व्यतीत होने वाला है। मंगल उच्च के रहेंगे लेकिन नीच की दृष्टि लगन पर डालेंगे, तो निश्चित रूप से मंगल जब कभी नीच की दृष्टि डालते हैं तो उस समय मंगल रक्त के कारक होने के कारण और चंद्रमा को भी रक्त का कारक माना जाता है, इस कारण चेहरे पर किसी प्रकार की कुछ आप ये कह सकते हैं मंगल का प्रभाव पूरा आपको दिखाई देगा। अकस्मात जो आपका चेहरे पे स्किन के कुछ इन्फेक्शंस आपको नजर आएंगे, इसके लिए आपको परेशान नहीं होना है, क्योंकि यहाँ पर मंगल उच्च होते थोड़ा सा चेहरे की खूबसूरती को बिगाड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन परेशान होने वाली बात नहीं है। सबसे अच्छी बात क्या है कि कार्य व्यवसाय का मालिक उच्च का होकर सप्तम में बैठ रहा है, आपको कार्य व्यवसाय से संबंधित बहुत अच्छे परिणाम यहाँ पर मिलेंगे। साथ में वाणी उग्र हो सकती है, वाणी पर आपको संयम रखना चाहिए, लेकिन परिवार में खुशियां होंगी। और पैसे जो एकदम से रुके हुए थे कर्क लगन वाले जातकों के नहीं आ रहे थे, उनके पास भी पैसे इस हफ्ते आने प्रारंभ हो जाएंगे। स्वास्थ्य जो रहेगा वो सामान्य से अच्छा बीतेगा।
और बड़े भाई बहनों को जो परेशानियाँ चल रही थी वो परेशानियाँ भी अब खत्म होते हुए दिखाई दे रही है। सिंह लगन की बात किया जाए तो सिंह लगन में चंद्रमा का गोचर आपके लगन से तृतीय भाव से लेकर छठवें भाव में रहेगा। देखिए, एक चीज मैं यहाँ पर क्लियर कर दूँ कि सिंह लगन में चंद्रमा द्वादश का दोष लेकर बैठते हैं, लेकिन गोचर में चंद्रमा को किसी भी घर का दोष नहीं लगता। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, द्वादश में हो, चाहे अष्टम के मालिक हो, चाहे छठवें घर के मालिक हो, चंद्रमा को किसी भी घर का गोचर में दोष नहीं लगता है। इस कारण से आपके जो कार्य व्यवसाय के क्षेत्र में आपको अकस्मात स्थान परिवर्तन का योग हफ्ते के प्रारंभ में जरूर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सुदूर यात्रा के योग बनेंगे। नौकरी व्यवसाय में कुछ कठिनाइयों का अनुभव स्टार्टिंग में आपको करना पड़ सकता है। सबसे अच्छा जो समय रहेगा वो हफ्ते का मध्य, और उससे भी अच्छा जो रहेगा हफ्ते का अंत रहेगा। हफ्ते के मध्य में रुके हुए कार्य को पूर्ण करने का काफी समय आपको मिलेगा। रुके हुए सारे कार्य को पूर्ण कर लीजिए। गुप्त शत्रु बुरी तरीके से प्रभावित होंगे। जो शत्रु बैठकर आपकी मान पद प्रतिष्ठा को परेशान कर रहे थे, उन सारे शत्रुओं का नाश होने वाला है। यहाँ पर शत्रुहंता बनकर मंगल देव जो आपके योग कारक हैं वो जाएंगे, और साथ में आपका दशमेश जो रहेगा वो भी रोग में जाएगा। लेकिन इसीलिए थोड़ी सी परेशानी स्थान परिवर्तन को लेकर होगी, लेकिन अगर स्थान परिवर्तन भी होता है तो धैर्य के साथ रहिए, क्योंकि ये स्थान परिवर्तन करने से ओवरऑल देखा जाए नुकसान नहीं होगा आपको, इसलिए निश्चिंत रहिए। स्थान परिवर्तन होता है होने दीजिए, लेकिन आपके गुप्त शत्रुओं का अंत होना तय है। सिंह लगन वाले जातकों के लिए ओवरऑल समय सामान्य से अच्छा बीतने वाला है। कन्या लगन की बात किया जाए तो कन्या लगन में चंद्रमा का गोचर आपके लगन से द्वितीय भाव से लेकर पंचम भाव में रहेगा। इनकम के मालिक हैं और निश्चित रूप से यहाँ पर आपका जो अत्यंत योग कारक है वो शुक्र ग्रह है। एक त्रिकोण का मालिक, नवम त्रिकोण का मालिक पंचम त्रिकोण में जाएगा। तो इस बात को नोट करके रख लीजिएगा कि विद्यार्थी वर्गों के लिए जो कि कन्या लगन के हैं उनके लिए यह हफ्ता बेहतरीन रहेगा। और विशेष रूप से हफ्ते का जो अंतिम दो से तीन दिन रहने वाला है, ऐसे परिणाम आपके सामने आ सकते हैं जो जिन लोगों ने मेहनत किया था उनको तो मिलेगा ही, और जिन लोगों ने थोड़ा सा भाग्य का सपोर्ट रखा, क्योंकि देखिए जब परिणाम आते हैं उसमें भाग्य को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। कर्म प्रधान होता है ये मैं मानता हूं, लेकिन कार्य और भाग्य, भाग्य का, का कुछ तो परसेंट साथ देना चाहिए। तो यहां पर भाग्य का सहयोग मिलेगा जो सबसे बड़ा पॉजिटिव है।
धार्मिक यात्राओं के योग बनेंगे। हफ़्ते का प्रारंभ कह लीजिए, मध्य कह लीजिए, अंत कह लीजिए, अगर किसी लगन के लिए सर्वश्रेष्ठ बनकर आ रहा है तो वो कन्या लगन वाले जातक है। कन्या लगन वाले जातकों के थोड़े से कान में पीड़ा होने की संभावना ज़रूर दिख रही है, लेकिन इसके अलावा किसी प्रकार की कोई मैं परेशानी इस हफ़्ते कन्या लगन में नहीं दिख रही है। और हर प्रकार से देखा जाए, चाहे वो स्वास्थ्य की बात कर लिया जाए, चाहे वो जिनके विवाह नहीं हो रहे थे उनकी बात कर लिया जाए, या कार्य व्यवसाय की, हर क्षेत्र में अच्छे परिणाम इस हफ़्ते आपको देखने को मिलेंगे। कुछ परेशानी यहाँ पर मंगलदेव उच्च के हो जाएँगे, आपके मारक ग्रह उच्च का हो रहा है और कारक ग्रह के साथ युति कर रहा है पंचम पे। इस पर अलग से वीडियो जो बना रहा हूं उसको जरूर देखिएगा। लेकिन एक चीज तो यहाँ पर क्लियर है, विद्यार्थी वर्गों के लिए बहुत ही अच्छा समय आने वाला है। लेकिन जिनके प्रेम प्रसंग चल रहे थे उनके प्रेम प्रसंग में अकस्मात कुछ एक बड़ा विवाद आ जाएगा, इसलिए जितना दूरी बना ले उतना अच्छा रहेगा। कन्या लगन के बाद तुला लगन की बात करते हैं। देखिए, तुला लगन में ये पूरा हफ्ता जो बीतने वाला है वो आपके लिए एक प्रकार से कहा जाए हफ्ते का प्रारंभिक दो दिन तो बहुत अच्छा रहेगा और अंतिम जो दो दिन रहने वाले हैं वो भी अच्छे रहने वाले हैं। इसके बीच के जो यानी हफ्ते का मध्य जो रहेगा थोड़ा परेशान आपको करेगा। एक तो गर्भवती महिलाओं के गर्भहानि का योग सूर्यदेव ने बनाकर रखा हुआ है और साथ में यहाँ पर अकस्मात टेंशन लेकर खुद ही अपने आप को परेशान कर लेना, ये भी हफ्ते के मध्य में मुझे दिखाई दे रहा है। गले में विकार हो जाना, वायरल फीवर का बढ़ जाना, जल क्षेत्र में जाकर दुर्घटनाग्रस्त होना या दूषित जल पीने से उदर में विकार होना, ये सारी चीजें हफ्ते के मध्य में आते हुए मुझे दिख रहा है। लेकिन पॉजिटिव पॉइंट ये है कि कार्य व्यवसाय को लेकर ये पूरा समय आपके लिए हफ्ता औसत से अच्छा रहेगा, ये कंफर्म है। कार्य व्यवसाय में पदोन्नति के योग भी बनाएगा। थोड़ी सी परेशानी बस मध्य में दिख रही है और इसके लिए आपको केवल और केवल पांच टाइप के अनाजों को मिलाकर पक्षियों को दान कर देना चाहिए। इसके अलावा मेहनत आपका बढ़ेगा, जीवन साथी के भाग्य के कारण आपका भाग्य भी बढ़ेगा। जो लोग भूमि, वाहन, मकान को खरीदना चाहते हैं, नया निवेश करना चाहते हैं, तुला लगन के हैं, निश्चित रूप से एकदम निवेश कर सकते हैं, क्योंकि आपका चतुर्थ स्थान का जो मालिक है शनिदेव, उसके घर में मंगलदेव जो है उच्च के हो जाते हैं, इस कारण बहुत ही अच्छा प्रभाव देंगे। हालांकि मारक ग्रह है तो कुछ तो परेशानी करेंगे, परेशानी किसको करेंगे? माता को कर सकते हैं। लेकिन भूमि वाहन हालांकि सभी को एक ही घर से देखा जाता है, फिर भी बहुत सारी चीजों का गणना जो होता है थोड़ा अलग होता है। यहाँ पर केवल माता के स्वास्थ्य में थोड़ी परेशानी होगी, लेकिन इसके अलावा भूमि और वाहन के लिए बहुत निगेटिव चीजें मैं नहीं देख पा रहा हूं। जरूरत से ज्यादा मेहनत करने के कारण आपको शरीर में थकावट अनुभव करना पड़ सकता है, लेकिन भाग्य आपको साथ देगा। तो ओवरऑल मिश्रित परिणाम से अच्छा परिणाम आपको मिलेगा ये हफ्ता। केवल हफ्ते के मध्य में कुछ परेशानियां रहेंगी, उसको विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा। वृश्चिक लगन की बात किया जाए, वृश्चिक लगन में चंद्रमा का गोचर आपके द्वादश स्थान से लेकर पराक्रम स्थान पर होगा। आपका लग्नेश कौन है? मंगल। कहां पर जा रहा है? तृतीय भाव में। किसके साथ जा रहा है? शुक्र के साथ जा रहा है। तो एक चीज, क्या चीज, रिजल्ट क्या आखिर निकल, मैं कहना क्या चाहता हूं इसको समझिएगा। मैं ये कहना चाहता हूं हफ्ते का जो प्रारंभ रहने वाला है उसमें दौड़ धूप, अकस्मात अनचाही यात्रा पर निकलना जाना पड़ सकता है। आप आपका मन नहीं करेगा यात्रा करने का, लेकिन फिर भी यात्रा करनी पड़ेगी। स्टार्टिंग के जो दो दिन रहने वाले हैं उसमें शरीर में थकावट भी रहेगी और खर्च की अधिकता भी रहेगी। इस समय पर पिता के स्वास्थ्य पर भी विशेष ध्यान देना पड़ेगा। अकस्मात हॉस्पिटलाइजेशन के भी नौबत यहाँ पर आ सकते हैं। लेकिन इसके बाद के जो पांच दिन बच रहे हैं वो आपके लिए श्रेष्ठ हैं। आपका लग्नेश उच्च का होगा, लेकिन पराक्रम के भाव में जा रहा है और अपना कारक भाव भी, तृतीय भाव कारक भी होता है मंगल देव का, तो उच्च का भी है और कारक भाव में भी है। तो निश्चित रूप से एक चीज कंफर्म है कि मान पद प्रतिष्ठा आपकी बढ़ जाएगी। मेहनत आपको करना ही पड़ेगा। ये मंगल की जो उच्च नीच की जो दृष्टि पड़ेगी पिता के लिए बहुत ज्यादा घातक होगा। यहाँ पर एक चीज तो कंफर्म है वृश्चिक लगन वाले जातकों के लिए, मंगल उच्च के तो होंगे, इस पर अलग वीडियो जरूर आप चेक कर लीजिएगा। लेकिन एक चीज यहाँ पर है कि स्टार्टिंग के दो दिन में थोड़ी परेशानियां मुझे दिख रही है, लेकिन इसके बाद के जो टाइम है वो आपके अनुकूल होते हुए दिख रहे हैं। कोई विशेष रूप से मैं परेशानी नहीं देख रहा हूँ। एसिडिटी का अकस्मात बढ़ जाना और कार्य क्षेत्र में अनचाही यात्राओं को करना, ये दो ही चीज बस मुझे निगेटिविटी दिख रही है। किसी बात को लेकर जबरदस्ती किसी के साथ वाद विवाद करने से बचिएगा, नहीं तो उल्टा आपको परेशानी होगी। सूर्य गोचर में लगन से पंचम स्थान पर अभी भी रहेंगे, चतुर्थ स्थान पर अभी भी रहेंगे, इसलिए पिता को कष्ट का पूरा योग यहाँ पर बन रहा है। दो दो रीजन यहाँ पर सॉलिड है जिसके कारण पिता के कष्ट अभी भी लगे रहेंगे और जिनके पिता नहीं है उनके पिता तुल्य लोगों को कष्ट हो सकता है, इसलिए ध्यान दीजिए। और आदित्य हृदय स्रोत का आपको पाठ करना चाहिए पूरे हफ्ते, जिससे कि कोई परेशानियां ना हो। हड्डियों में अकस्मात दर्द का बढ़ जाना, ये वृश्चिक लगन में परेशानियां उत्पन्न हो जाएंगी। कार्य व्यवसाय को लेकर चीज जो जाएंगी, ये पूरा हफ्ता अच्छा रहने वाला है और मेहनत आपको करना पड़ेगा। एक चीज आप नोट कर लीजिए कि मेहनत, मेहनत और मेहनत, इसके बिना आपके पास कोई दूसरा सॉल्यूशन नहीं है, तो आपको मेहनत लगातार करते रहना चाहिए। धनु लगन की बात किया जाए, धनु लगन में चंद्रमा का गोचर आपके एकादश स्थान से लेके द्वितीय भाव में रहेगा। चंद्रमा क्या है आपके लिए? आठवें घर के मालिक है, लेकिन आठवें घर का दोष नहीं लगता, आपको पता है। चंद्रमा को किसी भी घर का दोष नहीं लगता है। इनकम के साधन में कुछ रुकावट ज़रूर आ सकता है यहाँ पर। इनकम के साधन में कुछ रुकावट आ सकता है। कुछ ऐसे प्लानिंग आपने कर लिए हो कि अब तो इनकम बढ़ेगी, पता चला कि हफ़्ते के प्रारंभ में ही निगेटिव रिस्पांस मिलना प्रारंभ हो गया। तो धनु लगन का जो प्रारंभिक दो दिन रहने वाले हैं, या आप कहिए तीन दिन रहने वाले हैं, वो बहुत स्ट्रगलफुल रहने वाले हैं। कोई भी काम एक बार में बनेगा नहीं। इसलिए यहाँ पर मैं सलाह देता हूँ कि आपको गुरु का बीज मंत्र ओम ग्रांग ग्रिंग ग्रौंगसा गुरुवे नमा का जाप आपको ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि आप अधिक से अधिक पॉजिटिव फील करें। शरीर में आलस्यता सूर्यदेव ऑलरेडी लेकर बैठे हैं तृतीय भाव में, और वाणी स्थान पर शनिदेव, धन स्थान पर शनिदेव धन में विलंब कराने का पूरा प्रयास कर रहे हैं। लेकिन पॉजिटिव क्या क्या चीज़ें आ रही हैं? जीवन साथी का सहयोग मिलेगा और साथ में जो आपका जो इस समय धन की बात किया जाए तो धन से रिलेटेड बड़ी अच्छे समाचार आपको इस हफ़्ते के मध्य में निश्चित रूप से मिल जाएँगे, जिनके बहुत लंबे पैसे फंसे हुए हैं और काफ़ी दिनों से फंसे हैं, उनके पैसे धनु लगन वाले जातकों को मिलना तय है। प्रेम प्रसंग अकस्मात बढ़ सकते हैं और शत्रुओं का अंत होगा। मकर लगन की बात किया जाए, देखिए मकर लगन में चंद्रमा का जो गोचर है आपके दशम स्थान से लेकर आपके लगन में होगा। निश्चित रूप से चंद्रमा का ये गोचर और मंगल देव का उच्च का हो जाना और आपके लगन में जाकर बैठना ज़रूरत से ज़्यादा आपको क्रोधित करके रखेगा। हर बात पे निगेटिविटी आ जाएगी, हर बात पे क्रोध आएगा और क्रोध को अगर आपने संयम नहीं किया तो निश्चित रूप से बहुत सारी चीज़ें विवादास्पद रूप से बढ़ जाएँगी। विशेष रूप से वैवाहिक जीवन में कुछ तनाव मकर लगन में आने वाला है। यहाँ पर आपको विशेष ध्यान देना चाहिए और शनि के बीज मंत्र को ज़रूर कीजिए जिससे कि आपको बहुत निगेटिविटी ना फील हो। विद्यार्थी वर्गों के लिए अच्छा, कार्य व्यवसाय में स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं और साथ में पराक्रम भी आपका बढ़ेगा, पराक्रम बढ़ेगा, मान पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। और जो लोग मकान बनाना चाहते हैं, क्योंकि मकान का स्वामी उच्च का होकर लगन में बैठा है, तो निश्चित रूप से मकान बनाने के नए अवसर यहाँ पर आपको दे देगा। जो लोग लंबा निवेश करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं। शेयर सट्टा लॉटरी से इस हफ़्ते निराशा मिलेगी, इसलिए दूरी बनाकर रखिए तो ज्यादा अच्छा रहेगा। और जब भी मैं शेयर सट्टा की बात करता हूँ, डिस्क्लेमर हमेशा नोट कर लीजिएगा, इसमें कुछ जोखिम हो सकता है और ये अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी पर ही कीजिएगा। मेरा केवल ये गणना मात्र है और ये डिस्क्लेमर मैं जरूर दे देता हूँ।
ओवरऑल कहा जाए, हफ़्ते का जो प्रारंभ रहने वाला है वो अच्छा रहेगा। हफ़्ते के मध्य में थोड़ी परेशानियाँ हैं, हफ़्ते का अंत आते आते चीज़ें ठीक हो जाएँगी। जिनको किडनी से रिलेटेड परेशानी चल रही थी वो परेशानियाँ खत्म हो जाएँगी। और वैसे भी जो बहुत सारे रोग मकर लगन में चल रहे थे वो सारे रोग अब एक एक करके खत्म होते हुए दिखाई देंगे। ओवरऑल शरीर जो रहेगा स्वस्थ रहेगा, ऐसा मैं चेक कर पा रहा हूँ। अब कुछ लोगों को जिनको गंभीर बीमारियाँ हैं, चाहे वो बीपी का हो, चाहे वो डायबिटिक हो, चाहे वो हार्ट की परेशानियाँ हो, उनको विशेष हफ़्ते के मध्य में ज़रूर रख लेना चाहिए। कुंभ लगन की बात करें, कुंभ लगन में चंद्रमा का जो गोचर रहेगा आपके भाग्य स्थान से लेके खर्च स्थान तक रहेगा। तो स्टार्टिंग का जो पहला दो दिन रहने वाला है उसमें भाग्य साथ नहीं देने वाला। शेयर सट्टा लॉटरी में भारी नुकसान हो सकता है और कार्य व्यवसाय को लेकर भी मन अंदर से बेचैन रह सकता है। लेकिन इसके बाद के जो तीन से चार दिन आपको दिखाई दे रहे हैं वो आपको अच्छे रहेंगे। इस समय जो भी आप काम करेंगे बन जाएँगे। किसी पुराने रुके हुए कार्य को करना चाहते हैं, डॉक्यूमेंट साइन नहीं किया, एमओयू बनाया लेकिन आपने साइन नहीं किया, तो एकदम सही टाइम है। आप निश्चित रूप से डॉक्यूमेंट को पूरा पढ़ने के बाद आप साइन कर सकते हैं। इस समय किया गया आपस में जो समझौता होता है, जिसको हम लोग मेमोरी ऑफ अंडरस्टैंडिंग कहते हैं या मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कहते हैं, एमओयू, उसमें आपके लिए एक अच्छा परिणाम आता हुआ गोचर में मैं देख पा रहा हूँ। जिनके कोर्ट कचहरी के मामले चल रहे थे वो मामले अभी और बढ़ जाएँगे। पक्ष आपके पक्ष में नहीं आएगा फैसला, जिसके कारण मन चिंतित रहेगा। इसलिए इस समय कोई भी काम बनने वाला नहीं है आ, कोर्ट कचहरी से रिलेटेड। तो लीगल केसेस के लिए समय अच्छा नहीं है, लेकिन बाकी सभी चीजों के लिए समय अच्छा रहेगा। थोड़ा सा शरीर के अंदर एक अहंकार का प्रवेश हो सकता है। सूर्य लगन में रहेंगे, सूर्य अहंकार देते हैं, आपके लगनेश के एंटी हैं, इस कारण भी वैवाहिक जीवन में कुछ परेशानियाँ अकस्मात उत्पन्न कर सकते हैं। वार्तालाप करते समय सोच समझ के बात कीजिए, सीधा बात करेंगे लोगों को दुख पहुंचेगा और इस कारण से आपको भी परेशानियाँ उठाना पड़ेगा। अंतिम लगन की बात किया जाए अर्थात मीन लगन की। देखिए, मीन लगन में सबसे पहली चीज मैं कई दिनों से आप लोगों को बता चुका, आपका लग्नेश ही अस्पताल में जाकर बैठा हुआ है और जब लग्नेश अस्पताल में जाकर बैठा हो तो रुक रुक के कुछ ना कुछ अस्पतालों पर खर्च होना, कार्य व्यवसाय को लेकर स्थान परिवर्तन हो रहा, लेकिन अब मेजर चेंज आने वाला है और सबसे बढ़िया चेंज आने वाला आपका जो धन का जो मालिक है उच्च का होकर इनकम में बैठ रहा है, महाधनी योग का निर्माण कर रहा है।
एक लंबा पैसा आना कंफर्म है। अब ये कैसे आएगा मीन लगन का मुझे नहीं पता, लेकिन गोचर में कंफर्म है कि एक लंबा पैसा यहाँ पर आने वाला आपके पास। दूसरी बात किया जाए तो यहाँ पर आपके पैसे आने के साथ साथ खर्च की भी अधिकता यहाँ पर दिख रही है, जो कि हफ़्ते के अंत तक आते आते एक बड़ा खर्च भी होगा। निवेश करने का परफेक्ट टाइम है। अगर आपको पैसे मिलते हैं तो निवेश में तुरंत लगाइए। इस समय किया गया निवेश आपको फलीभूत करेगा और काफी अच्छे योग बन रहे हैं। और केवल हफ़्ते का जो प्रारंभिक दो दिन है उसमें थोड़ी यात्राएँ हो सकती हैं और यात्राएँ होना, स्थान का परिवर्तन हो जाना कुछ टाइम के लिए टेम्प्रोरी, ये सारी चीजें दिखाई दे रही हैं। लेकिन ओवरऑल टाइम जो रहने वाला है, स्वास्थ्य को, स्वास्थ्य में जो परेशानी चल रही थी वो परेशानी भी खत्म होगी और जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, संतान से सुख की अनुभूति भी मिलेगा, मिलने वाली है। ओवरऑल कहा जाए मीन लगन वाले जातकों के लिए अब समय थोड़ा पहले से बेटर हो रहा है और गुप्त शत्रु भी इस समय खत्म हो जाएँगे। लेकिन लीगल केस के लिए अभी भी ये टाइम अच्छा नहीं है। कोई लीगल केस हो तो सोच समझकर आप लीगल केस कीजिए, नहीं तो कुंडली का विश्लेषण करवा लीजिए। तो अभी के लिए इतना ही। और जाते जाते एक बार पुनः बता दूं, ट्रैवलिंग पे हूं और गाजियाबाद में इस समय अवेलेबल हूं। जिनको भी अपना कंसल्टेशन लेना है वो हमारे WhatsApp number nine eight one eight three one eight three zero three पर कॉल करके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। अभी के लिए इतना ही। मैं हूं एस्ट्रोलॉजर के एम सिन्हा। ओम नमः शिवाय।